हाँ दी आज हम चैप्टर कुर्ट 2 करेंगे एक्ससाइस 2.2 है और चैप्टर करना हमाँ पैसा है रियल एंड कम्प्लेक्स नंबर क्लास 9 है अब रोचिस नाम बोड कोईटा की बोक है ठीक है आज हमने इसका कुस्ट नबर 1 करना है कि राइट था रेडिकेंट और इंडस ठीक है अच्छा यहां पी अभी हमारा जो टॉपिक है वो रेडिक रेडिकेंट और इंडस का है ठीक है अच्छा जो भी इस सुकेर रूट में यूब रूट में ठीक है इस रूट में जो टाम आती है यह यह जो रूट कहलाती है यह आपके पास रेडिकल कहलाती है ठीक है इसके अंदर जो होती है यहाँ A है ठीक है तो यह जो A कहलाएगा, यह आपके पास Berican कहलाएगा Retican और यहाँ पे याँ यहाँ पे N यह जो होगा, यह आपके पास Index कहलाएगा, ठीक है? दोबारा सुन लें कि आपके पास जिस तरह यह वाली form है यह वाली यहां N है यह A है यह जो square root वाली form है यह वाली यह अंडर root वाली यह जो form होती है यह आपके पास क्या कहलाती है यह आपके पास radical कहलाती है ठीक है यह जो इसके अंदर होता है यह आपके पास radical कहलाता है ठीक है और यह जो N होता है यह आपके पास index कहलाता है ठीक है अब यहाँ पर आपने क्या करने है रेडिकंट और इंडिस को आपने लएद लएदा करने है ठीक है जिसना पहला पाट इसका है 5pq डिवाइड बाइड बाइड और cube root तो यहाँ पर मैं इसका क्या लिखती हूँ रेडिकंट जो कहा 5pq डिवाइड बाइड और index जो आपके पास है वो है 3 ठीक है next आप देख सकते है m over n और p root है ठीक है तो यह आपके पास जो रेडिकंट आता है रेडिकंट आता है वो m by n आता है जबकि जो index आता है वो आपका p आता है इसने जिगांपे है 8b divided by c plus d whole 5 है ठीक है और 7th root है रेडिकंट इसका 8b divided by c plus d whole की power 5 जबकि आपका इसका जो index आता है वो आपके पास 7 आता है लास्ट आपका जो इसका part है वो है 125 m की power 9 n की power 15 और cube root तो यहां पे आपको देख सकते है रेडिकंट इसका क्या आता है 125 m 9 n 15 जबकि इसका जो index आता है वो आपका 3 आता है ठीक है तो यहां पे देख सकते हैं यह जो square root वाली form है यह आपका radical है इसके अंदर जो है यह रेडिकंट है और यह जो बाहर नमबर होगा यह आपका index होगा ठीक है तो रेडिकंट उन्हों ने का था और index का था वो मैंने यहां पर अलाइद अलाइदा करती है ठीक है कोसर नमबर टू करने लगे हैं इसको solve करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं और अप तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लग रही है आपको concept आ रहा है आप अपने work में आपको help मिर रही है तो करनली मेरे च चैनल को जदे जदे सबस्क्राइब करें और अपने friend of family के साथ जदे सब्सक्राइब करें इसके लावा अगर आप मेरे चैनल पे पहले से मजूद है और सब्सक्राइब किया हुए है तो बहुत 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 शुक्रिया लेकिन लाइक ज़रूर कीज़ेगा और जदे उसको शेयर करें अपने Facebook पर इस्टा पर तांकि जदे सब्सक्राइब कर मेरी वीडियो पहुंच सके ठीक है तो अब हम इसका question number two करते हैं वीडियो को skip मत कीज़ेगा एंड तक जरूर देखेगा बहुत important topic है एक नया topic है जिसको आप introduce कर रही हूं मैं ठीक है आपके लिए तो आप इसके में अपना concept fully लें तांकि आपके पास किसी भी किसम का question आए तो आप उसको understand कर सकें ठीक है तो अब हम क्या करते है question number two करते है कि write the following in radical form अब आपने क्या करना है radical form यानि कि square root वाली form में लिखनी है अच्छा एक पात याद रखेगा कि इस तरह की जो form होगी न variable exponent भी आपकर होता है मतलब इस तरीके से वो जीज़ होती है ठीक है तो यहां पर देख सकते हैं कि यह आपके पास है और इसके यह base होती है और अगर इस condition में है तो यह base है और यह आपके पास exponent है ठीक है तो आपने क्या करना है कि यह जो पूरी form है यह exponential form है इसको आपने radical य देना है अंदर आपने यह सारा लिखेना है 8x-7y-18 ब्रैकेट बंद करके 3x4 है तो यह जो उपर वाला numerator होगा यह आपने अंदर लिखना है और यह जो denominator होगा यह आपने बाहर लिखना है ठीक है बस इतना सा काम करना है आपने और यह आपकी radical form बन गई है ठीक है अब यहा आप लिख सकते हैं 32 को 3x5 में तो आप जब इसको exponential form में लिखेंगे, exponential को radical form में लिखेंगे 32 अंदर लिखेंगे 3 इदर लिखेंगे और यह जो 5 है उसको बाहर लिखेंगे ठीक है अब इसका जो तीसरा पार्ट है वो देखें 16 की power minus 0.5 है 0.25 है इसको solve करें तो यह 100 आता है 25 by 100 यानि के यह 1 by 4 आता है यानि के 16 minus 1 by 4 तो आप आप इसको किसे solve करेंगे 16 अंदर लिखेंगे minus 1 लिखेंगे यहां पर 4 डालेंगे और negative है इसको positive करना है तो आपने इसको divide में लिख लेना है ठीक है ऐसे अब इसका last part है वो है 18 1.5 1.5 को आपने solve करना है तो यह देगा 15 by 10 5 3 0 और 5 2 0 यानि के 18 के उपर यहां पर आप लिख सकते हैं 3 by 2 ठीक है तो आप इसको एक ऐसे solve करेंगे यह वाला सैंबल डालेंगे 18 अंदर लिखेंगे यह 3 यहां पर लिखेंगे ठीक है यह 2 जो denominator है यह आपने बाहर लिखना है तो यह आपके पाल बहुत easy था जिसमें आ इक है कै की कै की कै कि अखहु मान पर में हुआ है टो स्टबग रेंगे राहर भालेंगे कै कहा है यहां है में हाधूर के यह का थजीक है यह भीक है झाल झाल